मेरा नाम सुकांतो चंद्र है, मैं मुर्सिदबार जेला का बेल लंगा से आया हूँ मेरा सवाल हवा है, इसलाम और राजनीती में क्या फ़र्क है? मुझे ये जानना है इसलाम आता है इसलाम से, इसका मानी अमन और कोई भी इनसान अगर अपनी जिन्दगी, अल्ला सुबानाओं ताला के एकामात के मताबक बसर करता है, उसे कहते हैं Clock. इसलाम मतलब अमन हासिल करना, अल्लास सुबानाओं और के एकामात मे अमन करने के बाद हैं। राजनीती है जिसे कहते हैं अंग्रीजी में पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स है किस तरीके से राज को चलाना, राजनीती किस तरीके से राज को चलाना, किस तरीके से मुल्क को चलाना, देश को चलाना, इसलाम एक मुकमल दीन है, इसलाम एक मुकमल दीन है, वो सिर्फ कुछ च जो एक इनसान को किस तरीके से जिन्दगी बसर करना चाहिए, इस दुनिया में उसके बारे में धिकर करता है। ये पॉलिटिक्स लफ जो है, आज की तारीक में पॉलिटिक्स अक्सर घंदा हो चुका है। तो लोग जब politics बोलते हैं तो लोग समझते हैं ये घंदा शब्स है लेकिन इसलाम में अलम्दलिल्ला किस तरीके से देश पर हकुमत करना उसके बारे में भी थिकर है आज की politics और इसलाम में जमीन असमान का फरक है लेकिन इसलाम में politics है इसलाम मानता है खिलाफत में एक खलीफा होता है और वो खलीफा जो सारी खिलाफत में उचा दरजा लगता है वो डिसिशन लेता है बेस्ट ऑन कुरान एंट सही हदीद कुरान जिस तरीके से हर मिलक का इस चाहिए आखरी चाहिए तर्वर्ण लेता है क्सी चाहिए जपर से जिद्गी को बसर करना चाहिए क्या चीज फर्द है क्या चीज हराम है क्या चीज मुबा है इसमें सारी डिटेल है और इसकी तो तश्री है और तफ्सीर आप बोलेएंगे वो है सई हदीथ Allah के रसूल की सई हदीथ जो एह घूला के रसूल seat ने कहा दुनिया में अमन रहेंगा अफसोस की बात है कि आज दुनिया में एक भी मुल्क नहीं है जो मैं कह सकता हूं कि सो फीस्द कुरान और सुछी हदीश पे चल रहा है। ये दौर सबसे सुनेरा दौर था और सही राशनीती आप जानना चाहते तो इनको देखिए इनके दौर को देखिए अल्ला के रसूल और पहले चार खुर्फा राशिदीन के दौर इनमें आपको सबसे बहतरी इन मिसाल मिलेंगी किस तरीके से हुकूमत करना चाहिए ये सबस आला फिर से उचाई पहेंगे हुब दानसा दो कुछ